नमस्कार साथियों, मैं जोगिंद्र सिंह स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म SSC maker पर। ठीक है, चलिए आज की क्लास क्या है? आज की क्लास है भारत के ऐतिहासिक युद्ध। भारत में जो युद्ध हुए हैं, जो महत्वपूर्ण युद्ध हुए मध्यकाल से लेके आधुनिक भारत के समय के, उन युद्धों को हम यहाँ पर देखने वाले हैं। आपके एग्जाम के लिए जरूरी है तो याद रखिएगा। ठीक है, चलिए शुरू कहां से करते हैं? शुरू करते हैं तराइन के युद्ध से। तराइन का जो पहला युद्ध है यह हुआ है आपका ग्यारह सौ इक्यानवे में। कब हुआ है? ग्यारह सौ इक्यानवे, गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, जिसमें पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई थी। ठीक है, दूसरा जो युद्ध है तराइन का, तराइन का जो सेकंड युद्ध है यह हुआ है ग्यारह सौ बानवे में, गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच। ठीक है, इसमें पृथ्वीराज चौहान की हार हुई है। ठीक, इसके बाद एक युद्ध हुआ है चंदावर का। किसका? चंदावर का युद्ध, और यह हुआ है ग्यारह सौ चौरानवे में। यह हुआ है गौरी और जयचंद के बीच, जिसमें जयचंद की हार हुई है। ठीक, यह याद रखिएगा। इसके बाद जो आपको युद्ध याद रखना है, इसके बाद याद रखना है खतौली का युद्ध। कौन सा? खटौली या खतौली, पंद्रह सौ सत्रह में यह युद्ध हुआ है। ध्यान से सुनो, किसके बीच हुआ है? यह हुआ है राणा सांगा और इब्राहिम लोधी के बीच, जिसमें जीत हुई है राणा सांगा की। ठीक, ये याद रखिएगा। इसके बाद युद्ध हुआ है आपका पानीपत का प्रथम युद्ध। पानीपत का प्रथम युद्ध है ना, का की जगह मैं पानीपत फर्स्ट लिख देता हूं। कब हुआ है? पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ है। किसके बीच हुआ है? यह हुआ है बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच, जिसमें इब्राहिम लोधी की हार हुई है। ठीक है, वो युद्ध स्थल में मारा गया था, ये याद रखिएगा। ठीक, इसके बाद जो युद्ध हुआ है, इसके बाद जो युद्ध हुआ है वो है आपका आ, क्या नाम है इसका, आ, खानवा का युद्ध। कौन सा? इसके बाद जो युद्ध हुआ है ये हुआ है खानवा का युद्ध। यह हुआ है पंद्रह सौ सत्ताईस में। यह हुआ है बाबर और राणा सांगा के बीच, और इसमें आ, जो राणा सांगा है इनकी हार हुई है। ठीक है, इसके बाद एक युद्ध हुआ है आपका चंदेरी का युद्ध। कौन सा? इसके बाद चंदेरी का युद्ध हुआ है पंद्रह सौ अट्ठाईस में। यह हुआ है बाबर और मेदिनी राय के बीच, और इसमें जो हार हुई है इसमें मेदिनी राय की हार हुई है। ठीक, ये याद रखिएगा। इसके बाद एक युद्ध हुआ है आपका घाघरा का युद्ध। कौन सा? घाघरा का युद्ध। ये जो घाघरा का युद्ध है यह किसके बीच है? यह हुआ है बाबर और अफगानों के बीच, मतलब जो महमूद है, है ना, उसके बीच, बाबर और महमूद के बीच। कब? पंद्रह सौ उनतीस में। ठीक, इसमें अफगानों की हार हुई है, बाबर इस युद्ध में जीता है। इसके अगले वर्ष पंद्रह सौ तीस में बाबर की मृत्यु हो गई। ठीक है, इसके बाद एक जो महत्वपूर्ण युद्ध हुआ है वो हुआ है आपका आ, कन्नौज, पहले याद रखना बिलग्राम का युद्ध, कन्नौज का युद्ध, बिलग्राम का युद्ध और एक और है चौसा का। कौन सा? चौसा का युद्ध। कौन सा? चौसा का युद्ध हुआ है। कब हुआ है? तो याद रखिएगा चौसा का जो युद्ध है यह हुआ है पंद्रह में। कब हुआ है? पंद्रह में हुमायूं और शेरशाह के बीच। कौन जीता है इसमें? इसमें जीता है शेरशाह। इसके बाद हुआ है कन्नौज या बिलग्राम। कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध यह कब हुआ है? यह हुआ है 1540 में। किसके बीच? यह हुआ है आपका हुमायूं और शेरशाह के बीच, जिसमें जो शेरशाह है आ, इसकी जीत हुई है। ठीक है, इसके बाद एक युद्ध है कालिंजर का, जो कि राजपूत और किसके बीच हुआ है? आ, राजपूत और शेरशाह के बीच हुआ है। और यह युद्ध कब हुआ है? तो याद रखिएगा यह युद्ध हुआ है आपका 1545 में, जिसमें शेरशाह की मृत्यु हो गई थी। ठीक है, इसके बाद एक युद्ध है सरहिंद का युद्ध। किसका? सरहिंद का युद्ध यह हुआ है 1555 में। किसके बीच? यह हुआ है आ, सिकंदर सूरी और आ, हुमायूं के बीच, जिसमें हुमायूं की जीत हुई और हुमायूं को वापस से भारत का साम्राज्य मिल गया। हुमायूं के बीच से भारत का साम्राज्य निकल गया था बिलग्राम के युद्ध के बाद। ठीक है, इसके बाद इसने पंद्रह साल भटका और सरहिंद के युद्ध में इसने वापस से भारत का साम्राज्य हासिल कर लिया। ठीक है, इसके बाद युद्ध हुआ है पानीपत का दूसरा। कब? पंद्रह सौ छप्पन में अकबर और हेमू के बीच। जीत किसकी हुई है? अकबर की हुई है। ठीक, अच्छा, इसके बाद एक युद्ध हुआ है किसका? तो याद रखिएगा एक युद्ध हुआ है बक्सर का। बक्सर का तो चौसठ में हुआ, उससे पहले भी बहुत युद्ध हुए। अच्छा, पानीपत के दूसरे युद्ध के बाद आपको याद रखना है एक युद्ध हुआ है प्लासी का। इसके बाद इंपॉर्टेंट युद्ध वही है जिसने भारत की दिशा बदली हो, है ना, पानीपत के दूसरे युद्ध के बाद। इससे पहले इससे पहले एक युद्ध हुआ है हल्दी घाटी का। किसका? हल्दी घाटी, अकबर और महाराणा प्रताप के बीच। यह हुआ है पंद्रह में और इसमें भी अकबर की क्या हुई है? अकबर की विजय हुई है, यह याद रखिएगा। इसके बाद एक युद्ध हुआ है प्लासी का युद्ध, यह हुआ है आपका सत्रह सौ सत्तावन में, जिसमें अंग्रेज और आपका क्या नाम था, बंगाल का शासक था, उसके बीच, जिसमें अंग्रेजों की जीत हुई है। नाम क्या था उसका?
सिराजुद्दौला के बीच। ठीक है, किसके? सिराजुद्दौला। इसके बाद एक युद्ध हुआ है बॉन्डीवास का युद्ध। इसने कैसे दिशा बदली? यह 1760 में हुआ है। यह अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था। उस समय भारत में अंग्रेज और फ्रांसीसी दो महत्वपूर्ण ताकतें थीं, जिनमें फ्रांसीसी जो है ये हार गए और पूरी तरह से एक ही यूरोपीय ताकत भारत में बची और वो थी अंग्रेजों की। ठीक है, बॉन्डीवास के बाद जो है एक युद्ध हुआ है, कौन सा? अब मैं लाल से लिखता हूं जिससे कि समझ में आ जाए। बॉन्डीवास के बीच एक बाद एक युद्ध हुआ है, वो है पानीपत का तीसरा, पानीपत का तीसरा युद्ध। यह हुआ है 1761 में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि उस समय भारत में सबसे शक्तिशाली थे मराठे। मराठे हार गए, भारत में मराठों का कब्जा था एक तरह से, वो छूट गया। और अहमद शाह अब्दाली जो कि ताकतवर था, लेकिन इन युद्ध में दोनों को इतनी हानि हुई कि दोनों जहां से आए थे वहां लौट गए। उत्तर भारत खाली हो गया और जो अंग्रेज बॉन्डीवास के युद्ध में जीते थे और उसके बाद जो बंगाल का क्षेत्र उनको हाथ लगा था प्लासी के युद्ध के बाद से बॉन्डीवास के बीच में, उन्होंने खुद को ताकतवर कर लिया और उत्तर भारत पर जो है उन्होंने लगभग लगभग कब्जा करने के लिए वो तैयार थे। इस बात की पुष्टि हुई किसके साथ? इस बात की पुष्टि हुई बक्सर के युद्ध के साथ। किसके? बक्सर के युद्ध के साथ, जो कि 1764 में हुआ है। यह हुआ है अंग्रेजों के बीच अवध के नवाब शुजाउद्दौला, मुगल सम्राट आलम शाह हाँ द्वितीय, शाह आलम द्वितीय और बिहार के नवाब सिराज उद्दौला, इन तीनों के, ये तीनों एक तरफ थे और मरा और अंग्रेज एक तरफ थे, जिसमें अंग्रेजों की जीत हुई है, ये याद रखिएगा। ठीक है, बक्सा आ, बक्सर के युद्ध के बाद एक युद्ध याद रखिएगा, खुर्दा का युद्ध। कौन सा? इसके बाद एक युद्ध और याद रखिएगा, वो है खुर्दा का युद्ध। ठीक है, इसमें निजाम की हार हुई थी, हैदराबाद का जो निजाम है ना उसकी हार हुई थी। और ये जो युद्ध है ये हुआ था लगभग सत्रह सौ पिचानवे में। कब हुआ था? तो दक्षिण का जो क्षेत्र था ना, हैदराबाद का जो क्षेत्र, वो भी लगभग अंग्रेजों के पल्ले पड़ गया था। तो ये एक कुछ महत्वपूर्ण युद्ध हैं जिनसे संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहे हैं, आते हैं, और इन्हें आपको जरूर याद रखना है। कमेंट में लिखकर बताओ, खतौली का युद्ध किनके बीच हुआ है, बॉन्डीबॉस का किसके बीच हुआ है, बक्सर का युद्ध किनके बीच हुआ है, सरहिंद का कालिंजर किन किन के बीच ये युद्ध हुआ है। इसके अलावा आपको चंदावर और चंदेरी, घाघरा, इनके बीच के ये किन किन के बीच युद्ध हुए हैं, ये आपको कमेंट में लिखकर बताने। आज की क्लास के लिए इतना ही। चलिए नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।